हेलो फ्रेंड्स, मैं रजत गुप्ता आपका LOGICAL STDADDA में स्वागत करता हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस कहानी को जिसका नाम है LOVE DEFILED। I hope आप इसे सुनेंगे और एंजॉय करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस story के पार्ट वन को। इससे पहले मैं स्टार्ट करूं, मैं बता दूं कि मेरा दूसरा चैनल जो है LOGICAL HI-TECH INSTITUTE, वहां पर जरूर आप विजिट करें। वहां पर सारे सब्जेक्ट के टीचर्स अवेलेबल हैं, फिजिक्स के, मैथ के, केमिस्ट्री, बायो, जितने भी हैं, tenth, ninth, eleven, twelfth, JEE mains, जो भी हो सारे वहाँ अवेलेबल है। तो वहाँ पर जाएं और विजिट करें, ठीक है। क्योंकि इस चैनल पर ये लास्ट है चैप्टर, ठीक है, टेंथ का। इसके बाद मैं सारे वीडियो अपलोड करूँगा वहीं पर, ठीक है। तो आप ध्यान से वहाँ पर जाइएगा ज़रूर, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और ये भी जितने भी वीडियो है वहाँ पर ये अवेलेबल होंगे, ठीक है। मैं डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दूँगा उस चैनल का, तो आप आराम से वहाँ विजिट कर सकते हैं। और हाँ, इस चैनल को छोड़ना नहीं है, ठीक है। इस चैनल पर हम ऐसी जानकारी देंगे जो बिल्कुल यूनिक होगी, ठीक है। कई तरह की ऐसी जानकारी, इंटरेस्टिंग कहानी, मिस्टीरियस कहानी, कुछ इन इंफॉर्मेशनल, कुछ मोटिवेशनल, तो ज़बरदस्त ये चैनल बन के तैयार होने वाला है, ठीक है। कुछ दिन का टाइम लगेगा मुझे, और आप इनसे ज़रूर जुड़े रहें हमारे चैनल से, दोनों चैनल से जुड़े रहें। If I become an IAS officer dearie, I shall marry you. कहता है वो लड़का कि यदि मैं आईएएस ऑफिसर बन जाता हूँ तो मैं तुमसे शादी करूँगा। I sounded maudlin as I clasped her hand tightly, और मैंने यह बात उसके हाथों को टाइट यानी जोर से पकड़कर यह कहा बात भावुक होकर। She flashed her disarmingly endearing smile, और उसकी चेहरे पर एक प्यारी सी मुस्कान थी चमकते हुए। Put her other hand on mine, और उसने अपने हाथों को मेरे ऊपर रखा। The gently said with a glint in her eyes, और उसके आंखों में चमक थी। और फिर वो कही, and if for some reason you don't then I shall marry you. फिर उसने कहा कि यदि तुम किसी कारणवश नहीं बन पाते हो then I shall marry you, तब फिर मैं तुमसे शादी कर लूँगी। मतलब इतना वो बात लड़की कह दी कि यदि तुम शादी करोगे तो आईएएस बने करोगे, लेकिन अगर ना भी बन पाते हो फिर भी मैं तुमसे शादी करूँगी। It was so typical for her witty to the hilt, understanding to a fault. ये बहुत ही साधारण था उसके इस चतुराई भरे बात को सुनकर अपने गलती को समझ लेना कि सही भी बोली कि ऐसा थोड़ा ना है कि मतलब आईएएस बनोगे तो ही शादी होगा, अगर तुम आईएएस ना भी बनोगे फिर भी मैं शादी तुम्ही से करना चाहूँगी। और ये उसका बहुत ही सरल जवाब था और बहुत ही सही बात बोली वो, एज अ बिल्कुल इंटेलिजेंट गर्ल की तरह।
सिंसियर कह सकते हैं हम उसे।
फॉर एट ईयर्स आठ सालों से we lived our life together हम दोनों एक दूसरे के साथ रहे हैं, जिए साथ हैं becoming in the process emotional anchor for each other और हम लोगों के बीच एक भावुक संबंध था जो यह हमें दोनों की रिलेशन को बचा के रखी हुई थी। वी लाफ्ड हम लोग हंसे वी क्राइड हम लोग रोए वी फाउट हम लोग लड़े and we invariably kissed and patched up और हम लोग दूसरे को बहुत बार किस किए एंड पैच्ड अप और एक दूसरे को समझाते हुए इस रिलेशन को ज़िंदा रखें। We were more than platonic lovers हम दोनों सात्विक लवर से ही बहुत अच्छे बन चुके थे। Taking things as they came और जैसी परिस्थिति होती थी वैसे हम लोग बदल जाते थे। Separation was the last thing on our minds and we were labelled as the made for each other मतलब ये जो सेपरेशन की जो बात थी मतलब अलग होने की बात, ये तो हमारे दिमाग की सबसे अंतिम चीज़ें होती थी। क्योंकि हम लोग तो बने हुए थे लेवल्ड हम लोग तो बने हुए थे किसके लिए? मेड फॉर ईच अदर एक दूसरे के लिए। Couple whose formal alliance was foregone conclusion जिसका विधिवत गठबंधन एक अंतिम निष्कर्ष था। तो ये थी story का पहला खंड जो हम लोग पढ़े इसको, ठीक है? अब देखते हैं आगे।
Destiny however had other ideas और शायद भाग्य को कुछ और ही विचार था। Faced with paternal opposition and bellicose kin I developed cold feet और जब ये बात मेरे माता पिता और मेरे परिजनों को पड़ी तो मेरे पैर ही ठंडे पड़ गए। When it came to tying the knot जब मैंने उन्हें इस रिश्ते की बात कही with the girl I had so passionately love उसी लड़की के बारे में जिसे मैं बहुत ही प्यार करता था। My early jibes at those who loved and parted when it came to the crunch stared in my face. और वो बता रहे हैं कि मैं, मेरी जब उस उपहास हो रही है तो इसका कारण वो याद करते हैं। बोलते हैं माई अर्ली जिप्स जब मैं किसी दूसरे का उपहास उड़ाता था those who loved and parted जो बिछड़ते थे when it came to the crunch stared in my face जो आज मेरे चेहरे पर साफ़ दिखलाई पड़ रही है कि वे सारे घटनाएँ अब मेरे साथ हो रही है। As I cooked up thousand and one excuses to snap my ties with her और न जाने मैंने कितने हज़ारों बहाने बनाए उससे अलग होने के। Having had an impartial assessment of my grey cells वे कहते हैं कि मेरे दिमाग का अगर निष्पक्ष मूल्यांकन किया जाए ग्रे सेल्स का मतलब होता है दिमाग, ठीक है? ईडियम से एक तरह का। Coupled with my inability to burn the midnight oil तो यह ऐसा होगा जैसे कि मैं जो हूँ अब देर रात तक तेल जो जलता है गाँव देहातों में, ठीक ना, तो उसमें मैं देर रात तक अब कोई काम करने में क्या हुआ समर्थ हूँ, मतलब मैं पढ़ नहीं पा सकता हूँ, ठीक है, ऐसा वो बता रहे हैं। I had already decided to spare the bureaucracy from myself, falling back upon journalism which my girlfriend always wanted me to pursue. और वो ऐसा कह रहे हैं कि भाई देखिए यहाँ पर समझना है कि आईएएस ऑफिसर बनने के लिए क्या होता है कि बहुत मेहनत करनी पड़ती है, वैसे तो हर काम के पीछे मेहनत करनी पड़ती है। तो वे यहाँ पर यही बता रहे हैं कि मैं देर रात तक अब पढ़ने में समर्थ हूँ और मुझे ऐसा लगता है कि मेरी गर्लफ्रेंड जो चाहती थी कि मैं क्या बनूँ, एक जर्नलिस्ट बनूँ, तो मुझे लगता है कि मैं उसी चीज़ में क्या कर जाऊँ, चल, चला जाऊँ, ठीक है। और ये जो नौकरशाह का जो पद है मैं इसे क्या कर जाऊँ, भूल जाऊँ, मतलब मैं इसे पीछे छोड़ दूँ और मेरी जो गर्लफ्रेंड चाहती है मैं वही काम करूँ। A beauty who never failed to turn many heads. और यहाँ पर लेखक बता रहे हैं कि वो बहुत सुंदर थी, ठीक है ना, और जो भी उसे देखता था वो अपने सर को इधर मोड़ नहीं पाता था, ठीक है ना, मतलब लोग उसे एक टक से देखते ही रहते थे। She was least conscious for her charms, लेकिन उसके अपनी सुंदरता के बारे में कम ज्ञान था, यानी ये नहीं कह सकते कि ज्ञान नहीं था, ज्ञान था लेकिन उसको अपने उस सुंदरता पर घमंड नहीं था। Which often made me realize, और जो हमेशा मुझे क्या करती थी प्रायः यह मुझे एहसास दिलाती थी that her real beauty was actually not visible to the naked eyes, क्योंकि वास्तव में मुझे यह एहसास दिलाती थी कि यह सुंदरता जो उसके ऊपर दिख रही है यह सुंदरता उसको नहीं है, उसकी सुंदरता वह है जो हमें अपने आंखों से दिखाई नहीं पड़ रही है, अर्थात उसकी वह सादगी। Her simplicity ran contrary to my proclivity of overloading things, और वह कहते हैं कि उसकी सादगी जो है मेरी सोच से बहुत परे थी, मतलब मैं समझ नहीं सकता था कि वो किस तरह के उस सादगी उसके अंदर मौजूद है। एक बहुत ही आदर्शवादी महिला में से वो एक थी। महिला कहना गलत होगा, लड़की है ना, मतलब एक ऐसी लड़की जो इस उम्र में कितनी सिंसियरिटी के साथ कोई बात कहती है ना, बहुत ही सही और सरल जवाब देती है, बिल्कुल सटीक और बिल्कुल फ्रैंक जिसको बोलते हैं ना, क्योंकि कन्फ्यूजन में ज़िंदगी चला जाता है, और वो बहुत ही फ्रैंकली बात करती है। और इसी से जो वो आईएएस ऑफिसर जो लड़का था है ना, बनने वाला था जो आईएएस ऑफिसर, वो काफ़ी उसको इम्प्रेसिव करता था, उसकी सादगी खासकर।
Tall boorish and just short of being called an anthropologist delight. लंबा और एक छोटे से प्राणी विज्ञान कहना कम है। Delight my insecurities made me more voluble about my seemingly non existent qualities. और वो कहते हैं कि खुशी की बात है कि मेरे अंदर, मेरे अंदर जो इनसिक्योरिटी, असुरक्षा का भाव है ना, और जो मेरे अंदर अज्ञानता है वो अस्थिर है। अच्छा है कि मेरे अंदर ये मौजूद है और मैं सीख रहा हूँ अपनी प्रेमिका से। यहाँ पर वे कहना चाहते हैं ना कि उन्हें ऐसा लगता है कि मेरी जो प्रेमिका है मुझसे कई गुना समझदार है, और इसलिए अपने आप को मानते हैं कि मेरे अंदर जो भी गुण है असुरक्षित रूप में वह अस्थिर है, वो सही है। आगे कहते हैं the louder I talked about my virtue the faster I made a fool of myself. वे कहते हैं कि मैंने जितनी जोर से अपने सद्गुण के बारे में बात की, the faster I made a fool of myself, और मुझे ऐसा लगा कि मैंने तेजी से अपने आप को मूर्ख बनाया। मतलब उनको ऐसा लग रहा है कि मतलब जिस तरह से मैं बोलता हूँ उसे मुझे लगता नहीं कि मैं उस लायक हूँ कि मैं कोई बात क्या कर दे रहा हूँ, बोल दे रहा हूँ, ठीक है, उसके सामने, क्योंकि वो जानते हैं कि वो बहुत समझदार है, लेकिन वो ऐसा कहती नहीं है। Still she was the only one who understand me. इस पूरे संसार में मुझे ऐसा ही लगता है कि उस मुझे समझने वाली केवल कौन है, सिर्फ वह है। Overlooked my shortcoming and make made me feel confident about myself. और वो कहते हैं कि ओवरलुक्ड माई शॉर्ट कमिंग, मेरे अंदर की जो खामियां हैं उसने उसे नज़रअंदाज किया, उसने मुझे कभी एहसास नहीं दिलाया कि मेरे अंदर कौन सी खामियां हैं। And made me full confident about myself. और उसने हमेशा मुझे क्या किया, कॉन्फिडेंट रखा, बिल्कुल कि तुम में जो काबिलियत है वो तुम कर सकते हो। For many years I visualize my life as totally barren without her. और कई सालों के बाद मुझे ऐसा प्रतीत हो रहा है कि मेरी जो ज़िंदगी है उसके बिना बिल्कुल एक बंजर भूमि के समान है। She was my life force, वह मेरे जीवन की शक्ति थी। सोर्स ऑफ इंस्पायरेशन, और मेरे प्रेरणा के स्रोत। And my alter ego and roll into my one. और ये जो अहंकार का जो केंद्र बिंदु था, अब लगता है सब के सब क्या हो गया है, लुढ़क गया है। Little wonder I felt part of myself being sliced off when I decided to say goodbye. और मैं, मुझे बहुत आश्चर्य हुआ कि जब मैंने गुड बाय यानी कि अलविदा कहने का निश्चय किया तो मुझे ऐसा महसूस हुआ कि मैंने अपने ज़िंदगी के कुछ ऐसे चीज़ यानी ऐसे पार्ट को मैं हटाने जा रहा हूँ जिससे मेरी ज़िंदगी अधूरी होने वाली है। She was wearing a canary yellow dress, my favourite. और मुझे याद है कि वह जो है कैनरी पीले रंग की ड्रेस पहनी थी जो मेरी सबसे पसंदीदा थी। When I called her for the last time, जब मैं उसे मिलने गया था इस अंतिम क्षण में, with myriad thought crowding my mind I enter the restaurant. और जब मैं रेस्टोरेंट में प्रवेश कर रहा था तो उस भीड़ भाड़ इलाके से, तो मेरे दिमाग में कई सारे बातें चल रही थी। विथ ट्रेपिडेशन, रिहर्सिंग फिल्मी एक्सक्यूजेज, बहुत सारे ऐसे ऐसे उदाहरण, ऐसे ऐसे कह सकते हैं एक्सक्यूजेज, यानी कि बहाना बनाने का तरीका, adding lyricmos sentimentally to my side of the story. और मेरे कहानी में ऐसा लग रहा था कि मानो कौन सा सेंटिमेंटल वर्ड जो है मैं जोड़ने की कोशिश कर रहा था अपने अंदर, ताकि मैं इस, इसे आज इनकार कर सकूं। So ingeniously laced with all kinds of mundane reasons. और इस कारण से मेरे दिमाग में न जाने कितने सारे भ्रांतियाँ आ रही थी कि मैं उसे कहूँ ranging for caste, creed, culture, यानी कई तरह के भ्रांतियाँ मैं उनके मन में डालूँ, जात पात, संस्कृति, ऐसे ऐसे विचार उसके मन में डालूँ ताकि वो जो है क्या कर सके, हमसे दूर जा सके, इस रिश्ते को ना कह सके और मैं इस रिश्ते को ना कह सकूं, ऐसा मैं सोच कर उसके पास जा रहा था। और वो यही कहना चाह रहे थे कि रियली में उस टाइम उनको काफ़ी ज़्यादा जो है एक बेचैनी सा प्रतीत हो रहा था और वो खुद संतुष्ट नहीं थे, लेकिन अपने पारिवारिक कलह के कारण, पारिवारिक स्थिति के कारण और अपनी जो कायरता है समझो उसे छुपाया जा रहा था उसके अंदर से, क्योंकि वो बिल्कुल कॉन्फिडेंट थी, परंतु ये लड़का जो है कॉन्फिडेंट बिल्कुल नहीं थे अपने इस सच्चे रिलेशन को लेकर। तो ये आपका पार्ट टू यहाँ ख़त्म होता है। हम लोग पार्ट सेकेंड पढ़ेंगे, तो बने रहिए हमारे साथ और वॉच करते रहिए हमारे वीडियो को। Thank you and take care.